श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। कार्तिक महीने का अंतिम दिन है, यानी इन उपायों को करने का आखिरी मौका है। फिर आपको साल भर इंतजार करना पड़ेगा। साल भर बाद जब कार्तिक लगेगा तब इन उपायों को आप कर सकते हैं। तो दो विशेष उपाय हैं जो आपको आज करना है। आज के दिन सूतक यानी चंद्र ग्रहण भी है, तो चंद्र ग्रहण पूरा हो जाए उसके बाद इन उपायों को आप कर सकते हैं। जरूर कर लेना क्योंकि दोनों उपाय बहुत अच्छे हैं। पहला उपाय मनोकामना पूर्ति का है। कोई भी मनोकामना हो, विवाह को लेकर हो, नौकरी को लेकर हो, व्यापार को लेकर हो, कोई मनोकामना हो, इस पूनम करेंगे, आने वाली पूनम तक आपकी मनोकामना एक महीने के अंदर पूरी हो ही जाएगी। क्या करेंगे देखिए, आपको चाहिए एक लोटा जल, ठीक है, और आपको लेना है एक चावल का दाना और लेना है एक बेलपत्री। आप देखिए महादेव के मंदिर जाना है। महादेव के मंदिर आप जाइए साढ़े छह बजे के बाद। साढ़े छह बजे के बाद स्नान करना। स्नान करने के बाद चंद्र ग्रहण हो जाए उसके बाद स्नान करेंगे। स्नान करने के बाद आप महादेव के मंदिर जाइए। आप महादेव के शिवलिंग के ऊपर चढ़ाएंगे सबसे पहले एक चावल का दाना चढ़ा दिया आपने, और उस चावल के दाने के ऊपर ही आपको चढ़ाना है बेलपत्री। जब बेलपत्री चढ़ाएंगे तो ध्यान रखें, स्मरण करें कि बेलपत्री का जो डंडी का भाग होगा वह अपनी ओर होना चाहिए। जी हाँ, इस बात का विशेष ध्यान रखना कि डंडी का भाग अपनी ओर होना चाहिए। चंद्रमौली महादेव का स्मरण करते हुए जो आप एक लोटा जल लेके गए वह जल अपनी मनोकामना बोलते हुए धीरे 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 समर्पित करना है। भगवान का नाम लेंगे चंद्रमौली महादेव। जल चढ़ाने के बाद जो जल महादेव के शिवलिंग के ऊपर रहेगा, यानी जल चढ़ाएंगे शिवलिंग गीला हो जाएगा, तो शिवलिंग पे जो जल रहेगा उसको अपनी उंगलियों से टच करके अपनी दोनों आंखों पर, नेत्रों पर लगा लेना अपनी मनोकामना बोलते हुए, बस, और घर की ओर आ जाना। आप देखना आपकी मनोकामना जिस भी कामना से किया है वह मनोकामना आने वाली पूर्णिमा तक पूरी हो ही जाएगी। दूसरा उपाय, दूसरा उपाय, यह उपाय आप साल भर में केवल एक दिन किया जाता है, देव दिवाली के दिन। ये सब लोगों सात तारीख को देव दिवाली बना ली है, पर इस उपाय को आप आठ तारीख को भी चंद्र ग्रहण के बाद कर सकते हो। कैसे करेंगे देखिए, आपको लेना है एक माटी का दीपक और लेंगे एक लंबी बाती और उसमें भरना है तेल। मुझे बहुत comment आया, दीदी लंबी बाती लगाना है कि गोल बाती लगाना है, तो लंबी बाती लगाना है। तेल कौन सा लेना है, तो तेल जो मूंगफली का आता है वह तेल इसमें लेना है, ठीक है। अब बहुत सारे comment भी आए कि दीपक किस दिशा में लगाना है, तो दीपक तो दिशा हमें लगाना है पूरब, यानी पूरब की ओर मुख कर कर आपको बैठना है और दीपक लगाना है। अब इस दीपक को कुआं बावड़ी पे लगाने का गुरुजी ने कहा है, पर कुआं बावड़ी आसानी से नहीं मिलती है अपने घर के आसपास, तो ऐसी स्थिति में क्या करें, या तो बेलपत्री के पेड़ के नीचे या पीपल के वृक्ष के नीचे या आंवला के वृक्ष के नीचे एक दीपक अवश्य लगाए। यह कार्तिक पूर्णिमा के दिन अवश्य किया जाने वाला उपाय है, मौका मत जाने देना।
सात तारीख को नहीं कर पाए हैं तो आठ तारीख को रात्रि में यानी साढ़े छः बजे के बाद आप इस उपाय को नौ बजे तक कर सकते हो। तो बहुत अच्छा उपाय, जरूर कीजिएगा।